Sukhmani Ek Vivechan. Sukhmani रहस्यमयी रचना है। यह लौकिक या सांसारिक विषयों से नहीं, बल्कि पारलौकिक या आध्यात्मिक विषयों से संबंधित है। इसमें मनुष्य के आर्थिक, सामाजिक, व्यवहारिक समस्याओं का नहीं, बल्कि आत्मिक संकटों का उल्लेख है। Sukhmani मनुष्य को मन इंद्रियों के रूप में नहीं, बल्कि आत्मा के रूप में देखती है। यह मनुष्य की इस संसार की यात्रा को परलोक की तरफ इसकी विस्मादी यात्रा के अंग के रूप में देखती है। Sukhmani प्रभु रूपी परम रहस्य के बारे में चर्चा करती है। इसमें प्रभु को अमर अविनाशी परम सत्य के रूप में चित्रित किया गया है। एकमात्र सत्य प्रभु है, क्योंकि केवल प्रभु अपना आधार आप है। वह आदि अंत से परे है, अमर अविनाशी है। प्रभु केवल शक्ति नहीं, वह तो ज्ञान रूप, प्रेम रूप, दया रूप, क्षमा रूप, इच्छा रूप तथा आनंद रूप है। प्रभु संसार का कर्ता, रक्षक तथा प्रतिपालक है। संसार की अनंत अनेकता केवल भ्रम है। जो कुछ है प्रभु द्वारा किया हुआ है, जो कुछ है उसमें प्रभु समाया हुआ है तथा जो कुछ है प्रभु के सहारे कायम है। संसार रूपों अथवा आकारों की अनेकता का भ्रम पैदा करता है, परंतु इन अनंत रंग रूपों और आकारों के पीछे कार्य कर रही शक्ति एक है। Sukhmani आत्मा तथा परमात्मा के परस्पर रिश्ते का रहस्य खोलती है। आत्मा में परमात्मा रूपी परम ज्योति का ही प्रकाश कार्य कर रहा है। यह प्रकाश ही शरीर के पर्दे के पीछे छिपा हुआ है। शारीरिक स्तर पर मनुष्य बुद्धिहीन, निर्बल, दीन प्राणी है। आत्मिक स्तर पर परमात्मा का अंश होने के नाते इसमें परमात्मा वाले सभी गुण मौजूद हैं। Sukhmani मनुष्य को यह संदेश देती है कि मनुष्य अपने शरीर रूपी पर्दे के पीछे छिपे आत्मिक सत्य को प्रकट करके परमात्मा की तरह शक्ति रूप, ज्ञान रूप, प्रेम रूप तथा आनंद रूप बन सकता है। बूंद समुद्र में समाकर समुद्र बन जाती है। जीवात्मा भी अपने आप को प्रभु में लीन करके प्रभु का रूप बन सकती है।
Sukhmani इस रहस्यमयी सत्य पर प्रकाश डालती है कि मनुष्य शरीर प्रभु की कला का अद्भुत करिश्मा है। मनुष्य विषय विकारों के खड्डे में गिरकर इंसान से शैतान भी बन सकता है तथा प्रभु के साथ लिव जोड़कर इंसान से भगवान भी बन सकता है। जो जीव अपनी आत्मा परमात्मा में अभेद कर देता है, वह शारीरिक स्तर पर साधु, संत, गुरुमुख या ब्रह्मज्ञानी होता हुआ भी आत्मिक स्तर पर प्रभु के पूर्ण सामर्थ्य से भरपूर होता है। मनुष्य शरीर प्रभु का अद्भुत रहस्य है तथा संत सदगुरु प्रभु का परम रहस्य है, जिसे केवल प्रभु ही जानता है। इस रहस्य का सबसे सुंदर पहलू यह है कि साधु या संत जिसे अपनी शरण बख्श देता है, उसे अपना तथा प्रभु का ही रूप बना लेता है। Sukhmani सृष्टि के रहस्य पर प्रकाश डालती है। सृष्टि अपने आप नहीं बनी है और ना ही अपने आप चल रही है। यह प्रभु की रजा का खेल है। नाटक नाटककार की रजा में से जन्म लेता है। इसके पात्र भी नाटककार की रजा से ही रंगमंच पर आते हैं तथा उसकी रजा से ही रंगमंच से नीचे उतरते हैं। सृष्टि जैसी भी है, वह इसलिए है क्योंकि इसके सृजनहार की इसे ऐसे ही रचने की मौज थी। सृष्टि के संचालन में कार्य कर रहे सभी भौतिक तथा आध्यात्मिक नियम भी इसके सृजनहार का खेल हैं। सृष्टि सृजनहार की रजा से ही अस्तित्व में आती है, सृजनहार की रजा से ही कायम रहती है तथा सृजनहार की रजा से ही उसमें समा जाती है। आत्माओं के बिना सृष्टि रूपी रंगमंच का कोई महत्व नहीं। वह सृजनहार अपनी रजा से इसमें रूहों को अपना अपना पार्ट अदा करने के लिए भेजता है। बाहरी तौर पर देखने में सभी अदाकार अपनी मर्जी से अभिनय करते हुए प्रतीत होते हैं, परंतु वास्तव में वह सृजनहार के हाथों की कठपुतलियां हैं। वे ना अपने आप के सृजनहार हैं, ना ही सृष्टि रूपी रंगमंच के तथा ना ही उन नियमों के जिनके अनुसार सृष्टि का नाटक चल रहा है। नाटक के रंगमंच पर आना तथा यहाँ से वापस जाना उनके अपने हाथ में नहीं है। इससे बड़ा रहस्य और क्या हो सकता है कि जिस नाटक में सब कुछ पात्रों के द्वारा हो रहा प्रतीत होता है, वास्तव में ये सब कुछ उस कर्ता की रजा के अनुसार हो रहा है।
सृष्टि में बहुत कुछ बुरा तथा नाजायज हो रहा प्रतीत होता है, परंतु यह एक अनोखा रहस्य है कि इसमें कुछ भी गलत या बुरा नहीं हो रहा। जो जीव रचयिता के साथ लिव जोड़कर सृष्टि को रचना के नज़रिए से देखने के बजाय रचयिता के नज़रिए से देखना शुरू कर देता है, वह उस विस्मादी आनंद की अवस्था में पहुँच जाता है, जहाँ उसे केवल अत्याचार तथा अन्याय ही नहीं, बल्कि दुख तथा विनाश भी नज़र का धोखा प्रतीत होते हैं। प्रभु की सृष्टि वास्तव में प्रेम रूप तथा आनंद रूप रहमत भरी रजा की विचित्र लीला है। प्रभु सर्वसमर्थ, सर्वज्ञाता, प्रेम रूप, दया रूप तथा क्षमा रूप है तथा सब कुछ उसकी रजा से हो रहा है, तो कुछ भी गलत या बुरा कैसे हो सकता है? Sukhmani जीव को अपनी लिव कर्ता के साथ जोड़कर सृष्टि के आदि अंत को एक साथ देखने की युक्ति प्रदान करती है। Sukhmani जीव को सृष्टि की रचना किए जाने के उद्देश्य के रहस्य को समझकर इस नाटक को नाटक के रूप में मानने का संदेश देती है। रचयिता तथा रचना के रहस्य पर प्रकाश डालने वाली Sukhmani भी एक रहस्य है। कर्ता या सृजनहार को केंद्र में रखें तो Sukhmani उसके दायरे में परिक्रमा करती हुई प्रतीत होती है। नाम को केंद्र में रखें तो यह नाम के इर्द गिर्द घूमती हुई प्रतीत होती है। सतगुरु को केंद्र में रखें तो यह सतगुरु के आसपास घूमती हुई प्रतीत होती है। जीव आत्मा को केंद्र में रखें तो Sukhmani का प्रत्येक शब्द मनुष्य के हित को मुख्य रखकर मनुष्य के साथ बातें करता हुआ प्रतीत होता है। Sukhmani इस रहस्य पर प्रकाश डालती है कि प्रभु नाम रूप है तथा नाम प्रभु का रूप है। नाम की महिमा भी प्रभु की ही महिमा है। निराकार प्रभु साधु, संत या सतगुरु के साकार रूप में प्रकट होकर अपनी रजा से अपने से बिछुड़े जीवों को अपने साथ मिलाने की दया करता है। प्रभु का रूप पूर्ण पुरुष यानी सतगुरु निर्बल अज्ञानी जीव का सहारा बनता है। नाम प्रभु का ही रूप है। अंदर से जीव की अंगुली पकड़कर उसे प्रभु के दरबार में ले जाने का कार्य वही करता है। प्रभु जो कुछ करता है सतगुरु तथा नाम द्वारा करता है। किसी इंसान का एक ही समय इंसान और भगवान होना तथा नाम और प्रभु का रूप होना अद्भुत रहस्य है।
सारे संसार के सभी जीवों का सर्वसाझा उद्देश्य स्थायी और पूर्ण सुख की प्राप्ति है। Sukhmani सबसे पहले सुख का रहस्य खोलती है। Sukhmani इस रहस्य पर प्रकाश डालती है कि शरीर और संसार दोनों अधूरे तथा नाशवान हैं, इसलिए सारे इंद्रिय और सांसारिक सुख भी अधूरे और नाशवान हैं। अधूरे तथा नाशवान शक्लों पदार्थों में पूर्ण और स्थायी सुख की तलाश करना अज्ञानता है। Sukhmani जीव के सामने पूर्ण और अविनाशी आत्मिक आनंद की प्राप्ति का आदर्श कायम करती है। Sukhmani जीव को इंद्रिय तथा सांसारिक सुखों के त्याग के लिए नहीं कहती, क्योंकि जब तक जीव संसार में है और आत्मा को शरीर रूपी यंत्र की आवश्यकता है, इसे खाने के लिए भोजन चाहिए, शरीर ढकने के लिए कपड़े चाहिए और सिर पर छत भी चाहिए। Sukhmani जीव के सामने यह रहस्य खोलती है कि यह देश आत्मा का वास्तविक देश नहीं है और ना ही विषय विकार और इंद्रियों के भोग आत्मिक आनंद दे सकते हैं। ब्रह्मज्ञानी का भोजन ज्ञान, नानक ब्रह्मज्ञानी का ब्रह्म ध्यान। Sukhmani जीव के सामने यह रहस्य खोलती है कि जिस प्रकार शरीर को भौतिक भोजन की आवश्यकता है, उसी प्रकार आत्मा को आत्मिक भोजन की आवश्यकता है। आत्मा का भोजन प्रभु का नाम है। जैसे ही आत्मा अंदर नाम की ध्वनि के साथ जुड़ती है, यह आत्मिक भोजन से बलवान हो जाती है। यह भोजन आत्मा की निर्बलता को दूर करता है। नाम का अमृत इस मन और आत्मा पर लगी कर्मों और संस्कारों की मैल को धोकर इसे निर्मल बनाता है। नाम आत्मा को आंतरिक रूहानी मंडलों को पार करने का सामर्थ्य बख्शता है। अंत में इसे संसार, शरीर, मन और माया की कैद में से आजाद करके पूर्ण और अविनाशी आनंद के धाम चौथे लोक या सचखंड में ले जाता है। जब से जीव परम आनंद के धाम सचखंड से इस मायामय संसार का अंग बना है, यह सच्चे सुख की तलाश में जगह जगह भटक रहा है। Sukhmani Sukhmani सुख अमृत प्रभ नाम, भगत जना कै मन विश्राम का रहस्य खोलती है। सच्चे सुख का स्रोत प्रभु का नाम है और यह नाम हर जीव के अंदर है। गोविंद का नाम सहज सुख का भंडार है।
यह हर प्रकार की मनोकामनाएं पूरी करने वाला कल्प वृक्ष है। नाम जीव को आवागमन के चक्कर से मुक्त करके परम आनंद के अविनाशी धाम वापस पहुंचा देता है, जिससे जीव को लोक परलोक दोनों में सच्चा सुख और सच्ची शोभा प्राप्त होती है। जो जीव प्रेम पूर्वक नाम के साथ लिव जोड़ लेता है, उसके आवागमन के दुख दूर हो जाते हैं, उसका मनुष्य जन्म सफल हो जाता है, उसके भय, भ्रम और दुखों का नाश हो जाता है, वह परम आनंद का अधिकारी बन जाता है। नाम के साथ लिव जोड़ने से प्राप्त होने वाले अद्भुत आनंद का रहस्य वर्णन से परे है। Sukhmani अज्ञानी जीव को यह रहस्य समझाती है कि मनुष्य जन्म का वास्तविक उद्देश्य मन माया के देश से मुक्त होकर परम आनंद के अविनाशी धाम तक पहुंचना है। Sukhmani समझाती है कि राजपाट, जमीन, जायदाद, हाट हवेलियां, कुटुंब परिवार, मित्र संबंधी, मान सम्मान का संबंध संसार और शरीर से है। ये अधूरी और नाशवान वस्तुएं पूर्ण और अविनाशी सुख का साधन नहीं बन सकती। प्रभु ने चौरासी लाख योनियों में से इस रहस्य को समझने और प्रभु की भक्ति द्वारा प्रभु के साथ मिलाप कर पाने का सामर्थ्य केवल मनुष्य को बख्शा है। इस सामर्थ्य का प्रयोग ना करना अपने आप से भारी अन्याय करना है और मनुष्य जन्म के दुर्लभ सुनहरी अवसर को व्यर्थ गंवाने के समान है। Sukhmani प्रभु की प्राप्ति के लिए बाहर भटक रहे और अनेक साधनों में लिप्त संसार को यह रहस्य समझाती है कि प्रभु कहीं बाहर नहीं बल्कि अपने अंदर है। अंदर रखी वस्तु को अंदर से ही प्राप्त कर सकते हैं। समस्या केवल इतनी है कि जीव का ध्यान बहिर्मुखी हो चुका है। Sukhmani जीव को अपना ध्यान पलटकर अंदर स्थिर करने का संदेश देती है। जैसे ही जीव गुरु मंत्र के जाप द्वारा ध्यान को आंखों से ऊपर स्थिर करने में सफल होता है, इसे अंदर नाम की ध्वनि सुनाई देने लगती है और नाम का प्रकाश दिखाई देने लगता है। नाम की ध्वनि चुंबक की तरह आत्मा को अपनी तरफ खींचती है। नाम का प्रकाश देखती हुई आत्मा ऊपर की तरफ चलना आरंभ कर देती है।
धीरे धीरे यह मन माया के मंडल को पार करके अपने विशुद्ध आत्मिक स्वरूप की पहचान द्वारा परमात्मा की पहचान करने के योग्य बन जाती है। Sukhmani नवनिध अमृत प्रभ का नाम, देही मह इसका विश्राम का रहस्य खोलती है। Sukhmani सगल मतांत केवल हर नाम का रहस्य खोलती है। गुण गोविंद नाम धुन बाणी, सिमरत शास्त्र वेद बखाणी। नाम या वाणी की ध्वनि के साथ लिव जोड़ना ही गोविंद की सच्ची भक्ति है। वेदों, स्मृतियों तथा दूसरे धर्म ग्रंथों ने भी शब्द, नाम या वाणी की साधना को ही परमात्मा की सच्ची भक्ति स्वीकार किया है। Sukhmani सर्व धर्म मह श्रेष्ठ धर्म, हर का नाम जप निर्मल कर्म का रहस्य खोलती है। Sukhmani प्रभु की प्राप्ति के लिए अनंत बहिर्मुखी साधनों और मार्गों की दुखदाई भटकन में परेशान हो रहे जीव को अति सुगम, स्वाभाविक अंतर्मुख मार्ग का संदेश देती है। Sukhmani अनेक रहस्य खोलकर इस अद्भुत रहस्य पर प्रकाश डालती है कि किसी जीव का अपनी इच्छा, बुद्धिमानी या यत्न द्वारा सर्वसमर्थ तथा सर्वज्ञाता प्रभु के साथ मिलाप करना असंभव है। प्रभु के हुक्म से संसार में आया जीव केवल उसकी दया द्वारा ही उसके पास वापस पहुंच सकता है। Sukhmani जीव को बार बार प्रभु के समक्ष विनती करने की प्रेरणा देती है तथा जीव को प्रभु से केवल प्रभु को मांगने की प्रेरणा देती है। यह प्रभु से सतगुरु की चरणों की शरण तथा नाम की अनमोल दात मांगने की प्रेरणा देती है, क्योंकि जीव की मुक्ति सतगुरु तथा नाम की प्राप्ति पर निर्भर है तथा सतगुरु द्वारा नाम की दात प्रभु की दया से प्राप्त होती है। Radha Soami Satsang Beas की पुस्तक Sukhmani का समापन। ऑडियो कॉपीराइट 2023, सर्वाधिकार सुरक्षित। Radha Soami Satsang Beas.